नमस्कार बच्चों, सोशोलॉजी की क्लास में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैंने मेरे पिछले तीन वीडियो में कर्म के टॉपिक पर चर्चा की थी और हमने जिन पॉइंट्स पर चर्चा की थी वे हैं कर्म का अर्थ, कर्म तथा पुनर्जन्म का सिद्धांत और कर्म और भाग्य। आज हम चर्चा करेंगे कर्म के सिद्धांत का महत्व। कर्म के सिद्धांत की जीवन के कई क्षेत्रों में महत्वता पाई जाती है। नंबर वन, कर्म के सिद्धांत ने नैतिकता के विकास में योग दिया है। इस सिद्धांत ने व्यक्ति को दुष्कर्मों को त्याग कर सत्कर्म या पुण्य करने को प्रोत्साहित किया है। व्यक्ति जानता है कि शुभ कर्मों का अच्छा फल और अशुभ कर्मों का बुरा फल मिलेगा। अतः इस सिद्धांत ने व्यक्ति को अच्छे कर्मों की ओर प्रेरित किया। कर्मवाद के कारण ही समाज में ऐसी नैतिकता का विकास हुआ जिसने व्यक्ति के जीवन को नियंत्रित करने में योग दिया। सेकंड, कर्म के सिद्धांत ने व्यक्तियों को मानसिक संतोष प्रदान करने और सामाजिक व्यवस्था के प्रति निष्ठता, निष्ठा बनाए रखने में योग योग दिया है। इस सिद्धांत के आधार पर प्रत्येक व्यक्ति इस जीवन में अपनी मौजूदा स्थिति से इसलिए संतुष्ट रहा है कि वह इसे पूर्व जन्मों के कर्मों का फल मानता है। यह संतोष है सं, यह सॉरी यह संतोष ही स्वस्थ व्यक्तित्व के विकास में सहायक रहा है। अपनी मौजूदा स्थिति से संतुष्ट रहकर ही व्यक्ति सामाजिक व्यवस्था के प्रति निष्ठावान रह सका है। थर्ड इम्पोर्टेंस, इस सिद्धांत ने व्यक्ति को कर्तव्य पथ पर सदैव आगे बढ़ने की प्रेरणा प्रदान की है। यद्यपि व्यक्ति का अपने भूतकालीन कर्मों पर कोई नियंत्रण नहीं है, परंतु अपने स्वधर्म का पालन करते हुए, अपने नियम कर्तव्यों को पूर्ण करते हुए वह अपने भावी जीवन को समुन्नत अवश्य बना सकता है। इस दृष्टि से यह सिद्धांत व्यक्ति को आशावादी और प्रगतिवादी बनाता है। चौथा पॉइंट, कर्म के सिद्धांत ने समाज के संघर्षों को कम करने में योग दिया है। संघर्ष उस समय अधिक होते हैं जब व्यक्ति अपनी मौजूदा स्थिति से असंतुष्ट और प्रयत्न के बावजूद भी असफल रहता है। कर्म के सिद्धांत ने अपनी वर्तमान स्थिति या मौजूदा सुख दुख या सफलता असफलता के लिए व्यक्ति को स्वयं को ही उत्तरदायी माना है, क्योंकि यह सब कुछ उसी के प्रारब्ध कर्मों का फल है। इस, इसी व्याख्या ने व्यक्तियों को अपनी सामाजिक स्थिति से संतुष्ट रखने और किसी प्रकार का विरोध या संघर्ष न करने को प्रोत्साहित किया है। इस सिद्धांत ने सामाजिक नियंत्रण के कार्य में अपूर्व योग दिया है। पांचवा पॉइंट, भारतीय समाज की सभी सामाजिक व्यवस्थाएँ कर्म सिद्धांत पर आधारित रही हैं। अन्य शब्दों में यह कहा जा सकता है कि इस सिद्धांत ने सभी सामाजिक व्यवस्थाओं को संगठित बनाए रखने में सहायता प्रदान की है, चाहे परिवार, वर्ण, आश्रम अथवा धर्म कुछ भी क्यों ना हो, व्यक्ति को प्रत्येक से संबंधित अपने दायित्व का निर्वाह करने की, अपने नियत कर्तव्यों के पालन की बात कही है, कही गई है। कर्म के सिद्धांत ने जीवन के सभी क्षेत्रों में व्यक्ति का मार्ग प्रशस्त किया है। यहाँ जीवन के प्रत्येक कार्य को कर्म सिद्धांत के साथ जोड़ने का प्रयत्न किया गया है। सिक्स पॉइंट, कर्म का सिद्धांत संपूर्ण समाज के कल्याण से संबंधित है। यद्यपि यह सिद्धांत व्यक्तिवादी प्रतीत होता है, परंतु वास्तव में यह समष्टिवादी है। इस सिद्धांत का आधार स्वधर्म का पालन, सभी प्राणियों के प्रति समता का भाव और निष्काम कर्म है। इसी को ज्ञात कहा गया है। जब व्यक्ति निष्काम भाव से कर्म करता है, सभी को समान समझता है और अपने प्रत्येक दायित्व का निर्वाह करता है, तो परोपकार में वृद्धि होती है, समाज का कल्याण होता है। जब व्यक्ति सभी प्राणियों के हित की दृष्टि से सोचता और व्यवहार करता है तो समाज कल्याण में अवश्य वृद्धि होती है। हिंदुओं के अनुसार कर्म का सिद्धांत जीवन का एक तार्किक दर्शन है, जो इस बात पर जोर देता है कि व्यक्ति अपने किए हुए कर्मों को तो नहीं त्याग सकता, परंतु इच्छा और प्रयत्न द्वारा उनके प्रभाव का अवश्य प्रतिकार कर सकता है। कर्म का सिद्धांत व्यक्ति को स्वयं को अपने भाग्य का निर्माता मानता है। आज इतना ही, कल हम करेंगे कर्म सिद्धांत के दोष। आज बस इतना ही, मैं अपना क्लास यहीं समाप्त करती हूँ। कल हम पढ़ेंगे कर्म सिद्धांत के दोष।